आज हम बनाने जा रहे हैं बीटरूट का रायता आप देख सकते हो यह देखने में कितना बढ़िया लग रहा है बीटरूट या चुकंदर बहुत ही हेल्दी है इसके हेल्थ बेनिफिट के बारे में सब को ही पता है पर बहुत से लोगों को इसका जो स्वाध है वो पसंद न नहीं आता इस तरह से एक बार इसका रायता आप जरूर बनाएं या आपको बहुत टेश्टी भी लगेगा तो पूरे वीडियो को जरूर देखें कुछ लिए शुरू करते हैं बीटरूट रायता बनाना मैंने यहां पर लिया है 200 ग्राम बीटरूट या चुकंदर इसे अ बस इसी तरह से मैंने तीनों बीटरूट का चिलका निकाल दिया है फिर इसे प्रेसर कुकर में डाल दें और इसमें आधा कप पानी मिला दें कि इसे खुकर का ढखकन लगा दें और फिर हम इसे गैस टूप पर चढ़ाएंगे तुक होने के लिए हमें टोटल तीन सिटी आने तक इसे पकाना है दो शिटी हाइफ फ्लेम पे फिर गैस टूप की फ्लेम को लो करके और एक शिटी आने दें फिर पूरा श्टीम निकल ल हो चुका है इसे मैंने एक अलग प्लेट में निकाल दिया फिर ग्रेटर ले ले लेंगे और इसका जो मुटा वाला हिस्सा है इसे हम तीनों बीट रूट को ग्रेट कर लेंगे आप चाहें तो फूट प्रोसेसर का भी यूज कर सकते हैं अभी मैंने यहां पर एक कप दही लिया है इसे मैं अच्छे तरह से मिक्स कर लोंगी ताकि यह पूरा स्मूध हो जाएं फिर हमने जो ग्रेट करके बीट रूट को रखा था वो इसमें मिला देंगे अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम अलग रख लेंगे यह हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं इसके लिए एक फ्राइंग पिन को गरम करें और इसमें एक चमच तेल डालें पिल जब अच्छी तरह से गरम हो जाएं फिर इसमें हम आधा चमच राई डालेंगे आधा चमच राई मिलादें जैसे ही राई अच्छी तरह से चप्टकते लगें इसमें हम जीरा मिलादेंगे फिर इसमें चुटकी भर हींग मिला दें अब ही हमें इसमें डालना है बारी कटे हुए अद्रक, हरे मिर्च और कड़ी पत्ता थोड़ा सा भून लें जैसे ही तड़के का खुसबू आने लगें गेस्टोप को बंद कर लें गेस्टोप बंद करने के बाद हम तड़के को नीचे उतार लेंगे और रायते में इसे मिक्स करेंगे बस थोड़ा सा बद बचा के रख लें इसे हम बाद में यूज़ करेंगे अच्छी तरह से फिर से एक बार मिक्स करें फिर इसमें मिलाएंगे स्वाद के अनुसार चाट मसाला चाट मसाला मिलाने से ये बहुत ही चटपटा बनेगा और फिर नमक मिला देंगे स्वाद के अनुसार पर ध्यान रखें कि इसे परोषने से पहले ही इसमें हम नमक डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लें हमारा रायता बन के तैयार है इसे हम परोसने के लिए एक अलग कटोरी में निकाल देंगे मुझे उमीद है कि मेरी आज की ये बनाई हुई रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन जरूर क्लिक करें माई कुकिंग एंड मोर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकॉन पे क्लिक करके फिर आल पे क्लिक करें मेरे आने वाले वीडियो के सारे नूटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे हमने जो थोड़ा सा तड़का बचा के रखा था वो अभी सजाने के लिए राइते के उपर डाल देंगे पस हमारा सेहत से भरा हुआ और स्वाधिस्ट बीट रूट का राइता बनके तयार है आप इस रेसिपी को अपनी घर पर जरूर ट्राइ करें और कैसा लगा मुझे अपना फिटबेक नीचे कमेंट सेक्षन में देना बिलकुल न भूले